या आपने कोई डिग्री डिपलोमा किया हुआ है तो यह वीडियो आपके लिए है जैसे भी कमपनी बहुती अच्छी कमपनी है इस कमपनी में एन्वल फंक्शन होते रहते हैं जिसमें सभी वरकर डांस करते हैं और उन्हें पार्टी दी जाती है दोस्तों जैसीवी कमपनी फ्री ओफ कोश्ट वस्की फैसिल्टी प्रोवाइड कराती है जिसमें बैठ कर आप आराम से कमपनी के अंदर आ जाते हैं और यहां पर आपको काम करना होता है काम क्या क्या करना होता है जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं जो छोटे छोटे जो पार्ट्स होते हैं उनको बनाने के लिए इस प्रकार की लोहे काटने की मसीन का इस्तेमाल किया जाता है जो की पूरी तरह कमपुटराइज होती है अगर आपको यह मसीन ओपरेट करनी आती है चलानी आती है तो आपको बहुती आसानी से 20 से 30,000 रुपे तक की सेल्वी मिल सकती है जितने डाइमेंशन के पार्ट्स की रुक्वार्मेंट होती है वो सेट किया जाता है और फिर लेजर लाइट की मदद से पार्ट्स को काटा जाता है और जब पार्ट्स कड़ जाता है फिर इसे एक मेगनेटिक मसीन की मदद से वेल्डिंग डिपार्टमेंट में लाए जाता है जहां पर वेल्डिंग की मदद से इसको जोड़ा जाता है तो फ्रेंट जैसे की अभी आपने देखा कि काम क्या करना रहेगा अभी हम जेसे बी की ओफिशल नोटिपीकेशन के साथ रीक्वारमेंट के बारे में बात करेंगे कि आपको को apply कैसे करना है अगर आप जेसे भी कमनी के जहिपूर में जो राजस्तान में जो प्लांट है वहाँ पर जॉब करना चाहते हो तो आपको apply कैसे करना पड़ेगा आप मैं आपके साथ हूँ की वेबसाइड पर www.alertjob.in आप यहां पर देख सकते हो यहां पर साड़ी प्रोसेस लिखी गई है आपको किस तरी के से आवेदन करना है क्या फैसिलिटी मिलेगी साड़ी चीजे तो मैं explain करता हूँ हर एक चीज उससे पाहले एक जरूरी बात आपने अभी तक हमारी यहां से जूड सकते हो तो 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 आपने आईटेए किया है, दो साल का आईटेए है, दसवी के बाल आईटेए किया है, तब भी आप इस जॉब के लिए अविदान कर सकते हो, ओके फ्रेंट, यहाँ पर आपको ओवर टाइम मिलेगा, लेकिन एप्रेंटिस वालों को अलग मिलेगा, और मतलब कि एटेकणिसा को अलग मिलेगा, भी आपके बीच में आपकी एज है, नीचे डिक्सिशन में मैं लिंक दे दूँगा वहां से भी इंटर्व्यू का प्रता कर सकते हो यहाँ पे ट्रेड के बारे में लिखा गया है यहाँ पे फ्रेशर केंडिडेट है वो 2020 से 2023 के बीच में आपका आईटिया कम्लेट होना चाहिए आपकी एज 18 से 24 के बीच के होनी चाहिए आपका दसवी में 45 परसंट एज होना चाहिए और आईटिया में 16 परसंट होनी चाहिए तब भी आप एपरेंटिस के लिए अविदन कर सकते हो और जो टेक्निकल ट्रेनी है उनके पास जो अटलब की 6 माइन से लेके 2 साल तक का एक्स्पिरेंस होना चाहिए तब भी आप टेक्निकल ट्रेनी की पोस्ट के लिए अपलाई कर सकते हो यहाँ पर सेलेरी के बारे में लिखा गया है आप यहाँ पर देख सकते हो आपका जो सिलेक्शन प्रोसे होने वाला राइटिंग टेस्ट और आपका इंटर्यू होगा और केमपर्स की डीटेल्स यहाँ पर है केमपर्स की डीटेल्स आप जानने के लिए आप गूगल पर सर्च कर सकते हो जैसे कि मैं यहाँ पर आपको एक सर्च करके दिखा देता हूँ तो आपको Google पर सर्च करना है Alert Job आप Alert Job भी सर्च कर सकते हो या तो Alert Job.in भी लिख के सर्च कर सकते हो आपके मोबाइल में आप ऐसे ही सर्च करेंगे ना तो आपको मोबाइल में भी आपको यहाँ पर www.alertjob.in की website देखने को मिल जाएगा यहाँ पर आप क्लिक करेंगे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर ऐसा कुछ देखने को मिलेगा यहाँ पर हर कमनी की requirement के बारे में लिखा रहेगा लेकिन हम आज JCB की requirement के बारे में बात करते हो तो यहाँ पर आपको JCB की सारी instruction मिल जाएगी thank you for watching मिलते हैं नए वीडियो में नई जब वेकनसी के साथ